Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सब कैसे हो? I hope you all are doing well. मैं हूँ मौसमी। आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ एक सुपर लाइट Gel Moisturizer के बारे में। ये है वो Moisturizer, ये है Pond's super light gel face moisturiser with hyaluronic acid and vitamin E. यहाँ पे इसका मेंशन किया हुआ है। ये तिहत्तर ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी में आती है और वन फोर्टी नाइन रुपीज़ इसका प्राइस है। ये ऑनलाइन ऑफलाइन सभी स्टोर में इजीली अवेलेबल है। ये एक Gel Moisturizer है। Super light gel go to moisturiser for all skin type के लिए। ये क्विक, बहुत ही क्विक एब्जॉर्ब करती है स्किन में और twenty four hour moisture lock technology, hydration for water fresh glow. ये स्किन को सॉफ्ट और स्मूथ बाउंसी लुक देती है और बहुत ही लाइट वेट फार्मूला है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है ये। अब मैं इसको खोल के आपको दिखा देती हूँ। इसका टेक्सचर कुछ इस तरह का है, जेल बेस्ड टेक्सचर है इसका। इसको अप्लाई करने के बाद स्किन में एक कूलिंग इफेक्ट आती है। मैं इसको कुछ दिनों से यूज़ कर रही हूँ। ये सूटेबल फॉर नॉर्मल स्किन के लिए है। ड्राई स्किन वाले इसे समर में यूज़ कर सकते हैं, पर विंटर में ड्राई स्किन वालों के लिए ये सूटेबल नहीं होगा। और इसका फ्रेगरेंस बहुत ही रिफ्रेशिंग फ्रेगरेंस है इसका। आप देख सकते हो मेरे हैंड को अप्लाई करने के बाद। इसमें लिखा हुआ है कि ये बहुत ही ग्लोई स्किन देती है, बाउंसी स्किन देती है। स्किन थोड़ी प्लम्पी हो जाती है बट बहुत देर तक ग्लोई नहीं रहती है स्किन, लेकिन मॉइस्चर रहती है और बहुत ही चिपचिपी या स्टिकीनेस भी बिल्कुल नहीं रहती है स्किन में। अब इसको आपको मैं पास से थोड़ा सा दिखा देती हूँ, इसका डिटेल आप चाहो तो देख लो। ये बिल्कुल पास से मैं आपको दिखा दे रही हूँ, न्यू पॉन्ड्स।
ये आप सारा डिटेल इसका देखो। और ये पीछे कुछ इस तरह का है। आप अच्छी तरह से इसको देख सकते हो। मैं बिल्कुल पास से आपको दिखा दे रही हूँ। इसके जो इंग्रेडिएंट्स है और डिटेलिंग है, ये सारा पीछे में मेंशन है। कुछ इस तरह का टेक्सचर है, बिल्कुल पास से देखो आप। इसको आप फेस मेकअप बेस के रूप में भी यूज़ कर सकते हो। प्राइमर के जगह पे इसको भी आप ले सकते हो। ये बहुत ही अच्छा मेकअप बेस भी देता है। तो ये था मेरा आज का छोटा सा review. I hope आपको थोड़ा सा हेल्पफुल लगा होगा, इसके बारे में जानकारी मिली होगी। अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ मेरे videos को लाइक कीजिए, मेरे शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends. और मेरे अदर्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दूँगी, वो भी आप चाहे तो देख सकते हैं। और इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहो तो इसको परचेस कर सकते हो। अगर आपको अच्छा लगा हो देख के तो आप इसको परचेस कर सकते हो। तो thanks for watching, bye bye friends.